What's up gamers, welcome back to a brand new video and guys, आज हम लोग बात करने वाले हैं लिस्टो के वेबसाइट पे RVNC eSports का टॉर्नामेंट BJMA का कैसे जोइन करना है Step 1 प्रोसेस में guys, आप लोग को लिस्टो के वेबसाइट पे साइन अप करना पड़ेगा Sign up करने के लिए Log in बटन को प्रेस कीजिए Sign in with Google को option आजागा जैसे आप लोग उसको select करोगे अपनी respective Gmail ID को guys, आप लोग select कर लीजिए जिस Gmail ID से आप लोग को sign up करना है लिस्टो के वेबसाइट पे Select करने के बाद, आप लोग को sign up का process है वेबसाइट पे, वो यहाँ पे complete हुजाता है जो की काफी जादा easy है Sign up process complete करने के लिए guys, दिस्क्रिप्शन में दिये गए Link को tap करिए and सीधा आप लोग registration के page पे पहुँच जाओगे यहाँ पे आप लोग को register team को option select कर लेना है and ध्यान रहे, अपना team name जो आप लोग register करने के लिए डाल रहे हो वो unique होना चाहिए, otherwise registration को जो process है वो आगे नहीं बढ़ेगा, next step में आप लोग को अपना mobile number enter कर दिना है, ताकि further communication के लिए use किया जा सके next आप लोग को अपना IGN select कर लेना है जो आप लोग का in game name है basically and in case guys अगर आप लोग चाहो तो अपने team का logo भी upload कर सकते हो logo upload करने के बाद guys आप लोग को submit बटन दबाद देना है and then आप लोग का registration process जो हो successfully complete हो चुका है team का registration करने के बाद guys आप लोग को अपने players का registration complete करना है दो step से guys या तो चाहो आप लोग team code का use कर सकते हो या फिर जो URL दिया गया है उसको भी copy करके WhatsApp पे या अपने social media पे कहीं पे भी आप भेज सकते हो अपने players को and उस link को tap करने के बाद direct आप लोग के players का registration page open हो जाएगा फिल आल guys मैं यहाँ पर team code करने वाला हूँ अपने team को register करने के लिए सबसे पहले guys आप लोग को अपना unique team code copy कर लेना है then आप लोग को description में जाके same URL को tap कर लेना है तो registration का page open हो जाएगा page open होने के बाद join team के option को select कर देना है and unique team code जो था वो आप लोग को paste कर देने हैं यहाँ पे paste करने के बाद आप लोग का tournament registration open हो जाएगा and आपकी team tournament के लिए register हो चुकी है similarly चारो players को same process follow करना पड़ेगा इस tournament में अपनी team को join करने के लिए